बहुत अच्छी बाते बताई गई, कुछ तीखी बाते भी बताई गई, जादर तर चुनावी सभाओं की छाया वाली बाते भी बताई गई, हर एक अपना अपना एक एजेंडा होता है, उसके लिए मुझे कुछ कहना भी नहीं है, लेकिन, यहां कहा गया कि, हमारी उंचाई को कोई काम नहीं कर सकता है, ऐसी जलते हम नहीं करते हैं, हम किसी की लकीर छोटी करने में अपना समय बरबाद नहीं करते हैं, हम हमारी लकीर लंदी कर देए जिन्दी की खपादे हैं, और आपकी उचाई आपको मुबारक हो क्योंकि आप इतने उचे चले गए हैं कि जमिन दिखना बंधा हो आप इतने उचे चले गए हैं कि आप जड़ों से उखड चुके आप इतने उचे चले गए हैं कि जो जमीन पर हैं वो आपको तुछ दिखता है और इतले आपका और उचा होना मेरे लिए अस्थन्त संतोष पराना और मेरे कामना है कि आप और उचे बढ़े हमारी आपसे उचाई के समझ में कोईश पर रधाई नहीं क्योंकि हमारा सपना उचा होने का है ही नहीं हमारा सपना जड़ों से जुड़ने का है हमारा सपना जड़ों की गहराई से जुड़ने का है हमारा सपना हमारा रास्ता जड़ों से ही ताकत पाकर के और मजबूती देश को देना ये हमारा रास्ता है और इसलिए जिस परधा में हम नहीं है उस परधा में हम तो आपको शुब कामना ही देते रहेंगे और उचे और उचे मैं देख रहा हूं कि बार बार चरकाती है लेकिन दस फारें लोग फर्दर एक बार पूरा हो जाना चाहिए ये बात थही है कि कुछ लोगों को कुछ लोगों के लिए लगा होता है अगर उनका नाम नहीं आता है तो उनको परिशानी हो जाती है जैसे नाम नहाने से भी जैसे अपमानित करती है कैसा मैसूस होता है हो सकता है कुणा नहीं चाहिए देख होता है लेकिन मैं चुनोती देता हूँ 2004 से पहने इस देश में अतरी वहरी वाटपाईजी के सरकार थी 2004 से 2014 तक शासन में बैठे हुए लोगों ने अधिक्रूत कारेकम में एक बार भी एक बार भी अतल जी की सरकार की तारीख की हो उनके अच्छो कामों का उले किया हो तो जुरूर इस पटल पर रखे है इतना ही नहीं अतल जी छोड़ो नर्थिमाराव की सरकार की तारीख की हो उरक इतना ही नहीं यह अभी के भाशन में भी एक बार दोस्तर मनमौ जी जी का नाम बोले होते तो मुझे रखते हैं और वो बड़े बड़े लोग थे मैं उनकी बराबरी में कुछ नहीं हूँ मैं तो सामाने वज़ते हूँ लेकिन लाल कीले पर से शायद भरी भाय करना चाहिए शायद मैं पहला प्रदान मंतरी हूँ जी से दो बार ये कहा है कि आज हाँ भी से लेकर के अब तक केंद्रे की और राज की जितनी भी सरकारे भी समना सबका देश को आगे ले जाने में योगदान है इस सदन मैं भी अनेक बार में कह चुका हूँ हाँ दुबारा कहता हूँ हमों लोग नहीं है और इसलिए बार बार ये कहना हाँ उनकी अपेक्षा है वो ही नाम आए वो एक अलग बात है लेकिन मैं गुदान देता हूँ हम लोगों का करेक्षा क्या है हम लोगों का चरीक्तर हमरी सोच क्या है जानकारी के लिए तब ही आपको समझने में सुईदा होगी कपको नहीं होती है गुजरात में मुझे लंबे अर्षे तक मुख्यमंतितर के अनाते काम करने का अफ़सर मिला गुजरात के 50 साल हुए थे गोर्डन जुविली एर थे उस गोर्डन जुविली एर का अनिक कारकम किये सब को साथ लेकर के किये लेकिन एक महत्वन काम मैं आज यहां बताना चाहता हूँ मैंने सूचना की सरकार को कि 50 साल में जो राजपाल महोदे के भाषन हुए है उन भाषनों को कमपाइल करके उसका एक ग्रंत निकाला जाए और वो हिस्ट्री का रेफर बनना चाहिए हम मुझे बताएं कि 50 शाल्क Clems का भाषन मतलब किसका भाषन था उस समय की सरकारों की एक प्रकार से बहाबाई कहो या उस समय की सरकारों के काम की का उसमें लेखा जो खर था हमारे दल की सरकार नहीं इसे लेकिन यह हमारी सोच का हिص्चा है कि सासन चलाने की ववता में जो भी है देश को आगे ले जामें जिसकी भूमी का है और वो पुनत या सकाराथ मक्ता किसी अकबार के डिटूरों का कमपाईलिशन नहीं छापा था गवर्नर के भासन हों का छापा है और आज उपलब तह जागर के देखे और इसलिए ये कहना कि देश में पहले के जो काम हुए उसको हम बिलकुल गिनते ही नहीं है और बार बार हमको सुनाते रहना ये सुनाने का उन्हीं को हक है जिनोंने कभी किसी को स्विकार किया वन्हा देश को लगता था कि उनके कायरकार में नर्शे माराओ को भारत रत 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 र और इसलिए पुर्पा करके मैंने यह कहने के बाद मुझे अच्छा नहीं लग रहा है मुझे आनन नहीं हो लेकिन बार बार यह हमको सुनाया जाता है तो फिर तस फर और नो फर्दर आज मैं रेकॉर्ड पर इस जी रखना चाहता हूं हम किसी के युगणान को रखाते नहीं है और जब हम कहते हैं कि 700 करोर देश वाक्षियों ने देश को आगे बढ़ाया तो 700 करोर देश वाक्षियों सब को आते हैं जी और इसलिए तुपा करके हम चर्चाओं को इतना छोटा ना बना दे मैंने देख जी जब आपने हर चीज में कल तो बड़े नारे बुलवा लिए किसे ने किया किसे ने किया किसे ने किया आज पतीज जून है साथ बहुत लोगों को जानदारी भी ने कि पतीज जून क्या है अगल वगल वग पूछरा पड़ता है पतीज जून की वो राप देश की आत्मा को कुछल दिया गया था भारत में लोग तंत्रा समिधान के पन्नों से पैदा नहीं हुआ है भारत में लोग तंत्रा सद्यों से हमारी आत्मा इस आत्मा को कुछल दिया गया था देश के मिडिया को दबोस्त दिया गया था देश के महपुरुशा को जेल के सलाकों के पेशे बंद कर दिया गया था पुरह हंदुसान को जेल साना बना दिया गया था और सिर्फ किसी की सथा चली नयाईशली ये नाएक बालिता का जज्जमेन था नाएक बालिता का नाज़र कैसे होता है उसका वो जीता जाता उदार रहा है आज पती जून को हम लोग तंदर के फिस पती फिस से एक बार अपना समर्पन, अपना संकल्प उसको और ताकत के साथ हमने समर्पित करना हुगा समिधान की बाते बताना और समिधान की कुचलने के पाप करना इन चीजों को कोई खूल नहीं सकता है और उस समय जो जो भी इस पाप के भाज़िदार थे ये दाथ कभी मिटने वाला नहीं है और इस दाथ को बार मार्श बनन करना का भी ज़रूब है ताकि देश में फिर कैसे किसको ये ऐसा पैदा नहीं हो जिसको इस पाप के राख से बर जाने की इच्छा हो जाए इसलिए याद करना ज़रूब है किसी को बुरा बुरा कहने के लिए नहीं लोग तंत्र के प्रती आस्था का महत्व क्या है कि समझाने के लिए भी लोग तंत्र पर किस्पगार प्रहार वाता इस मरण कराना जरूरी होता है किसी को बुरा बुरा कहने के लिए नहीं होता है और इसलिए उन संपक्कों की पूरी के लिए उस समय जब कि मीडिया पर ठाले लग चुके थे हर कोई लगता था कि आशाम को पुलिश आई गी पकड़ लेगी ऐसे बात अबरम है कि मेरे देश के नाज़िकों की सामर्थ देखिए इनका टाकत देखिए जाती, बंद, संप्रदाए सब से उपर उठा करके देश ने उस समय चुनाओं में नतीजा दिया था और लोग तंतर के लिए वोट किया था और लोग तंतर को पुनप्र साथित किया था ये मेरे देश के मतलताओं की साथा इस बार फिर एक बार जाती, बंद, संप्रदाए, भासा सब से पड़े उठार करके सिर्फ और फरफ देश के उजवल भविश के लिए इस बार फिर से एक बार देश से बख्राने है माने दगी, राखपती जी ने अपने भाशन में